सभी विद्यार्थियों का SV children academy Rawla Mandi के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे स्वागत है। कक्षा बारह, विषय भूगोल और अध्याय चल रहा है हमारा सोलह जैविक अजैविक संसाधन, जिसमें हम पशु संसाधन, वन संसाधन, मत्स्य संसाधन, जल संसाधन और अब चल रहा है खनिज संसाधन, जिसमें हम तांबा है, लोहा है, एल्यूमिनियम है, इनके बारे में पढ़ चुके हैं। लास्ट हमारा आता है अभ्रक। अभ्रक के बारे में हम पढ़ेंगे। अभ्रक तो अभ्रक है वो आग्नेय व कायांतरित शैलों में सफ़ेद गुलाबी और हरे, गहरे हरे रंगों में प्राप्त होता है। क्या होता है? सफ़ेद गुलाबी होता है और गहरे हरे रंगों में प्राप्त होता है। किन चट्टानों से? आग्नेय और कायांतरित चट्टानों से होता है। यह कुछ लंबी और तीन सेंटीमीटर से एक मीटर मोटी शिराओं में छोटे छोटे टुकड़ों में पाया जाता है। किस प्रकार? कुछ लंबी होती है तीन सेंटीमीटर से और एक मीटर मोटी शिराओं में छोटे छोटे टुकड़ों में पाया जाता है। अभ्रक नम्य, हल्का, चमकीला, पारदर्शी, परतदार, विद्युत रोधी, कठोर और उच्च द्रवणांक क्षमता वाला होता है। विद्युत रोधी व उच्च वोल्टेज सहन क्षमता होने से इसका उपयोग विद्युत, आपने देखा होगा कई घरों में अभी तक जो फ्यूज लगे होते हैं ना, फ्यूज ऊपर वो पत्थर के लगे होते हैं, पत्थर के, वो अभ्रक होता है। <clears throat> देखा होगा आपने, भूरा भूरा किसी के घर में होगा शायद, और लगभग अब तो अब दूसरे एमसीबी वाले आ गए, लेकिन फिर भी कईयों के घरों में लगा होगा पत्थर बड़ा, ठीक है, फ्यूज लगा होगा, वो इस अभ्रक का बना होता है। उसकी खासियत क्या होती है देखो, विद्युत रोधी होता है, उसको पकड़ लो चाहे करंट नहीं आता है, और उच्च वोल्टेज होता है उसकी सहन क्षमता होने से इसका सर्वाधिक उपयोग विद्युत और इलेक्ट्रॉनिक उद्योगों में होता है। इसके अतिरिक्त औषधि निर्माण, वायुयान, टेलीफोन, रेडियो, दूरदर्शन मोटर, वायरलेस, सजावट के सामान, चश्मे और भट्टियों की ईंट बनाने में भी किया जाता है। बहुत सारी चीज़ें, जैसे अपने राजस्थान में अभ्रक नगरी कहते हैं भीलवाड़ा को, ठीक है, और भीलवाड़ा में अभ्रक की ईंटें भी बनाई जाती हैं उस प्रकार। देखो, प्राप्ति स्थान सबसे ज़्यादा आंध्र प्रदेश में होता है, दो नंबर पर हमारा राजस्थान है, बस याद रखना। तो आंध्र प्रदेश देश के कुल अभ्रक उत्पादन में राज्य का बहत्तर पॉइंट छप्पन प्रतिशत यानी आठ सौ तिरासी टन उत्पादन के साथ प्रथम स्थान है। विशाखापट्टनम, कृष्णा, पूर्वी और पश्चिमी गोदावरी, खम्माम और अनंतपुर प्रमुख उत्पादक जिले हैं। यहाँ हरे रंग का अभ्रक प्राप्त होता है। नेल्लोर की अभ्रक अपनी गुणवत्ता के लिए विश्व विख्यात है। आंध्र प्रदेश के अंदर स्थान है नेल्लोर, अभ्रक की गुणवत्ता के लिए विश्व विख्यात है। देखो बहुत बड़ी बात है। दो नंबर पर हमारा राजस्थान, देश के कुल अभ्रक उत्पादन में पंद्रह पॉइंट इकसठ प्रतिशत यानी एक सौ नब्बे टन योगदान के साथ दूसरे स्थान पर है।
भीलवाड़ा, उदयपुर, अजमेर, राजसमंद मुख्य उत्पादक जिले हैं। कुछ अभ्रक टोंक, अलवर, भरतपुर, डूंगरपुर आदि जिलों से भी प्राप्त होता है। राजस्थान में उत्तम किस्म का हल्के हरे व गुलाबी रंग का अभ्रक प्राप्त होता है। राजस्थान में उत्तम किस्म का हल्का हरा और गुलाबी रंग का अभ्रक प्राप्त होता है। तीसरा है झारखंड व बिहार। देश के उत्पादन में ग्यारह पॉइंट तिरासी प्रतिशत यानी एक सौ चौवालीस टन के साथ तीसरा स्थान है। हजारीबाग, गया, कोडरमा, भागलपुर, मुंगेर, संथाल परगना प्रमुख उत्पादक जिले हैं। यहाँ हल्के लाल रंग वाला उत्तम किस्म का अभ्रक निकाला जाता है। कैसा? अब स्थान देखो झारखंड के अंदर और बिहार, हजारीबाग, गया, नाम सुना ना गया, बौद्ध धर्म का बहुत बड़ा धार्मिक स्थल है। भागलपुर, कोडरमा, मुंगेर बिहार में है। तो यहाँ अभ्रक निकाला जाता है जिसे बंगाल मणिक कहा जाता है। बंगाल क्षेत्र में निकलता है तो इसे बंगाल मणिक कहा जाता है। कुछ अभ्रक सिंहभूमि और पलामू जिलों में भी निकाला जाता है। ये दो क्षेत्र झारखंड में है। तमिलनाडु, यहाँ तिरुन तिरुनेलवेली, कोयम्बटूर, तिरुचिरापल्ली और मदुरै प्रमुख उत्पादक जिले। अन्य राज्य, केरल में ने, नयूर, पुनालूर, अल्पी और क्विलोन, उड़ीसा में ढेंकनाल, संबलपुर, कोरापुट, कटक, गंजाम, कर्नाटक में हसन और मैसूर, छत्तीसगढ़ के बस्तर, पश्चिम बंगाल में बांकुड़ा और मिदनापुर, हरियाणा में गुड़गांव जिले में अभ्रक निकाला जाता है। यानी न के बराबर आपको टॉप में देखो आंध्र प्रदेश, राजस्थान, झारखंड, ये तीन आपको बढ़िया तरीके से याद रखने, बाद में आप कैसे लिख सकते हो। अब देखो उत्पादन और व्यापार। भारत में विश्व का 80 प्रतिशत अभ्रक निकाला जाता है। भारत में विश्व का 80 प्रतिशत, इसलिए अभ्रक उत्पादन में भारत का क्या है, एकाधिकार है। विद्युत उद्योगों में विद्युत उद्योगों में अभ्रक के प्रतिस्थापन के रूप में प्लास्टिक जैसे पदार्थों का उपयोग बढ़ने से विश्व स्तर पर इसकी मांग में कमी से उत्पादन में कमी है। अब आजकल हर चीज़ प्लास्टिक की यूज करने लगे ना। 2003-4 में 1217 टन, 2017 2007-8 में 1300 टन और 2013-14 में 1610 1610 टन अभ्रक का उत्पादन हुआ है। तो ये हो गया आपका खनिज संसाधन। महत्वपूर्ण बिंदु देख लो। भारत में पशु संसाधन का उपयोग विविध कार्यों और यातायात के रूप में किया जाता है। पशुओं से दूध मिलता है, दूध से पनीर, खोया, मावा जैसे आप बनाओगे ना, खो बनाओगे ना आप, दही, मक्खन, घी, छाछ आदि पौष्टिक पदार्थ, मांस, ऊन आदि प्राप्त होते हैं। पशुओं से खालें, चमड़ा प्राप्त होता है। इनसे गोबर, खून व हड्डी से खाद बनाई जाती है। भारत में विश्व का 20 प्रतिशत पशुधन पाया जाता है। सबसे ज़्यादा पशुधन ब्राजील के अंदर।
भारत में पौष्टिक आहार व हरे चारे की कमी, उत्तम पशुधन का अभाव, पशुओं की बीमारियाँ, पशुपालन यानी बीमारियाँ, पशुपालक की लापरवाही और अज्ञानता के कारण पशुधन संसाधन की स्थिति कमजोर है। भारतीय राष्ट्रीय आय का दो प्रतिशत वनों से प्राप्त होता है। भारत में उन्नीस सौ बावन की वन नीति के अनुसार तैंतीस प्रतिशत भाग पर वन होने चाहिए, किंतु अथक प्रयासों के बावजूद भी 2001 में उन्नीस पॉइंट उनचास पर उन्नीस पॉइंट उनचास प्रतिशत बढ़कर 2011 में इक्कीस पॉइंट चौंतीस प्रतिशत भाग पर ही वन है। कितने? इक्कीस पॉइंट चौंतीस। कृषि हेतु भूमि की मांग के निरंतर वृद्धि, तीव्र औद्योगिकरण व शहरीकरण, घरेलू आवश्यकताओं के लिए वनों की कटाई, अनियंत्रित चराई, घरेलू आवश्यकताओं के लिए वनों की कटाई, स्थानांतरित कृषि प्रणाली, बढ़ता खनन क्षेत्र, बड़ी व बहुउद्देशीय योजना आदि जैसे कारक भारत में घटते वन क्षेत्र के लिए उत्तरदायी है। भारतीय वनों से कई प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष लाभ भी होते हैं, जैसे आपको बताया था। वनों की मुख्य उपजों में विभिन्न प्रकार की लकड़ियाँ और गौण उपजों में लाख, कत्था, गोंद, कच्छ, घासें, चमड़ा, रंगने व कमाने के पदार्थ, फल, शहद, मोम, जड़ी बूटियाँ, महुआ, पैंत, बांस व तुंग आदि है। भारत में मत्स्य व्यवसाय में एक पॉइंट चौदह करोड़ लोगों को रोजगार मिला हुआ है। मत्स्य प्राप्ति हेतु छिछले समुद्र, नदियों के मुहाने, ठंडी व गर्म जलधाराओं के मिलन स्थल, शीतोष्ण जलवायु आदि की उत्तम दशाएँ हैं। भारत में मत्स्य प्राप्ति के तीन प्रमुख क्षेत्र हैं: समुद्री तटीय क्षेत्र, नदीमुख मत्स्य क्षेत्र और अंतर्राष्ट्रीय मीठे जल के क्षेत्र। भारत में वर्षा का नब्बे प्रतिशत भाग दक्षिणी पश्चिमी मानसून द्वारा ग्रीष्म ऋतु में प्राप्त होता है। भारत में वर्षण से चार हजार घन किलोमीटर जल प्राप्त होता है। भारत में वर्षा का औसत लगभग 108 सेंटीमीटर है। वर्षा की कमी और अभाव के कारण शुष्क मौसम में खेतों को कृत्रिम ढंग से पिलाने की क्रिया को सिंचाई कहते हैं। नहरों से पिलाते हैं ना पानी। भारत में नलकूप, नहरें, कुएं, तालाब और बांध सिंचाई के साधन हैं। वे सभी प्राकृतिक पदार्थ जो भूमि से खोद कर निकाले जाते हैं खनिज संसाधन कहलाते हैं। भारत में मुख्यतः छह मेखलाओं में खनिज पाए जाते हैं। भारत में 2014-15 में सत्रह पॉइंट अस्सी खरब रुपए के खनिजों का निर्यात किया गया। कुल निर्यातों में खनिज का योगदान नौ पॉइंट चार प्रतिशत है। ये हो गया आपका पूरा पार्ट जैविक अजैविक के अंदर संसाधन पढ़े थे। अब देखो गाय पालन में विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? भारत में विश्व की कितने प्रतिशत भैंसें पाली जाती है? भारत में सर्वाधिक ऊंट कौन से राज्य में पाले जाते हैं? भारत में वनों का विस्तार कितने भौगोलिक क्षेत्र पर है? वनों के अंतर्गत सर्वाधिक प्रतिशत भूमि किस राज्य में है? ठीक है, ये क्वेश्चन देख लेना, मैं आपको यहाँ पे बता भी देता हूँ। गाय पालन में विश्व का भारत में कौन सा स्थान है? तो हमने पढ़ा था गाय पालन में। अब गोवंश देख लो, क्योंकि अलग अलग आंकड़े होते हैं इसके। कहाँ जाके पढ़ा था गोवंश को?
ये रही गाय, द्वितीय स्थान है, ठीक है। और विश्व की कितने प्रतिशत भैंसें पाली जाती है? छप्पन प्रतिशत। भारत में सर्वाधिक ऊँट किस राज्य में है? तो ऊँट आपको पता है राजस्थान में है, ये छप्पन प्रतिशत। भारत में वनों का विस्तार कितने भौगोलिक क्षेत्र पर है? तो लगभग इक्कीस पॉइंट जीरो पॉइंट पाँच प्रतिशत पर है। फिर वनों के अंतर्गत सर्वाधिक प्रतिशत भूमि किस राज्य में है? तो सर्वाधिक प्रतिशत भूमि है मिजोरम में। और 50 सेंटीमीटर से कम वर्षा वाले क्षेत्रों में कौन से वन पाए जाते हैं? शुष्क वन पाए जाते हैं। पश्चिमी घाट पर पाई जाने वाली वनस्पति का प्रकार है। वनस्पति का वनस्पति देखो, सदारहित, सवाना, पर्णपाती या एल्पाइन, तो ये सदारहित पाई जाती है। और उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं, तो उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन कहाँ पाए जाएंगे? प्रायद्वीपीय पठार पर, ठीक है। आयस्टर कल्चर का विकास किया जा रहा है, तो किस तट पे किया जा रहा है? भारत की सबसे लंबी नदी गंगा। और सर धरातलीय जल का सर्वाधिक उपयोग किस क्षेत्र में होता है? कृषि क्षेत्र में। नीरू मीरू प्रयोग कार्यक्रम कहाँ चलाया जा रहा है? तो ये उसमें देख लेना दोबारा, हमने पढ़ा था वहाँ पे। तांबा का उत्पादन होता है राजस्थान और बिहार में। और भारत के कर्नाटक राज्य में स्थित बाबा बुदन की पहाड़ी से कौन सा खनिज निकाला जाता है? लोहा अयस्क। भारत में अभ्रक का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य है आंध्र प्रदेश। और भारत में अभ्रक खनन का केंद्र है, तो मेन अभ्रक का भारत में कालाहांडी, कोडरमा, गुरु महिषानी भी होता है, गुरु महिषानी। बेलाडीला में पाया जाने वाला लोहा अयस्क बेलाडीला की खान है। और भारत में सर्वाधिक लोहा अयस्क, ये सारे उसमें क्वेश्चन देख लेना, इंपॉर्टेंट है सारे, ठीक है। तो ये अपना पार्ट हो गया क्लियर। कल हम पढ़ेंगे ऊर्जा संसाधन के बारे में।